यह है garmin की एक लाख वाली SmartWatch. ऐसा क्या है इसमें, इतने का तो फोन भी नहीं आता जितने की ये घड़ी है। ये वीडियो में देखते हैं ये प्राइस जस्टिफाइड है या नहीं। ये है Garmix Fenix 7 Pro, जैसे मैंने बोला। बाय the way हमारे पास epix Pro watch भी है जिसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं इसके डिस्प्ले से। इसके डिस्प्ले पे मिलता है सफायर ग्लास जो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है लिटरली, जिसके वजह से आपको स्क्रीन पे कोई भी स्क्रैचेस नहीं आते हैं। हम लोग इसे पंद्रह दिन से यूज कर रहे हैं एंड कोई भी स्क्रैचेस आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेंगे। मैंने पर्सनली भी garmin epix WATCH किया जिसमें सफायर डिस्प्ले आता है and that is also very very strong glass. कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, रगिड WATCH बोल सकते, मतलब है ही रगिड WATCH, बट कैसे भी यूज कर लो ग्लास पे स्क्रैचेस नहीं आने वाले। इसमें आपको ट्रांसफ्लेक्टिव एलसीडी डिस्प्ले मिलती है जो एक डिफरेंट टाइप की एलसीडी डिस्प्ले है। अगर आप इसे डे लाइट में देखोगे तो एकदम बढ़िया दिखेगी एंड इसमें बैकलाइट की जरूरत नहीं पड़ती जब आप हाई ब्राइटनेस कंडीशन में देखते हो, मतलब डे लाइट में। नहीं समझा, रुको बताता हूं। देखो अभी हम लोग बाहर आ गए, ब्राइट सिनारियोज में आपको ट्रांसफ्लेक्टिव डिस्प्ले एकदम अच्छे से दिखेगी। इसमें बैकलाइट की बेसिकली जरूरत ही नहीं पड़ती because ये डिस्प्ले ही ऐसी है जो ब्राइट सिनारियोज में बहुत अच्छी दिखती है। वेराज this AMOLED display जो आप अभी देख रहे हो, इसको बैकलाइट की जरूरत पड़ती है कुछ भी देखने के लिए, इंडोर्स कंडीशन हो या आउटडोर्स कंडीशन हो, तो बैटरी बहुत ज्यादा सेव होती है when it comes to Fenix 7 Pro, because यहाँ पे ट्रांसफ्लेक्टिव एलसीडी डिस्प्ले मिलती है। एमोलेड डिस्प्ले की वजह से बैटरी बहुत ज्यादा कंज्यूम हो जाती है। नाउ ये ट्रांसफ्लेक्टिव डिस्प्ले किसके लिए अच्छा है? देखो ट्रांसफ्लेक्टिव डिस्प्ले होने की वजह से आपको सोलर चार्जिंग का सपोर्ट भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। Now solar charging का सपोर्ट क्या आपको एमोलेड WATCH में देखने के लिए मिलता है? नहीं, ये ट्रांसफ्लेक्टिव डिस्प्ले होने का बेनिफिट है जिसके वजह से बैटरी हमेशा चार्ज होते रहती है एंड बैटरी लाइफ भी बहुत ज्यादा एपिक लेवल की बैटरी लाइफ आपको देखने के लिए मिलती है। फेनिक्स सीरीज के WATCH पे आपको एमोलेड डिस्प्ले जो epix Pro में है वहां पे आपको सोलर चार्जिंग का सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता। सो आपको चूज करना पड़ेगा whether you want solar charging या फिर you want AMOLED display. I personally, ये देखो ये मेरा बहुत ज्यादा पर्सनल ओपिनियन है that I prefer AMOLED displays, but if you are someone जो बहुत ज्यादा हाइक करते हैं, बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं, साइकिलिंग, रनिंग, ये सारी चीजें करते हो, then I feel like आपके लिए सोलर चार्जिंग के साथ transflective display is the best option. But if you are someone like me जिनको एमोलेड डिस्प्ले चाहिए, हमारे लिए तो epix Pro है ही हमेशा। Garmin is known for their excellent health tracking and यहाँ पे हेल्थ ट्रैकिंग भी बहुत सही काम करती है। बॉडी बैटरी का फीचर है विच इज वेरी गुड. जैसे ही बॉडी बैटरी 10 पे यहाँ पे आ जाती है ना, रियल लाइफ में भी आपको हेडेक चालू हो जाएगा, जो हमारे साथ टेस्टिंग में होता है बहुत बार। मैं garmin की एपिक सीरीज की WATCH बहुत टाइम से यूज कर रहा हूं एंड उसमें भी सारे garmin के वॉचेस में आपको बॉडी बैटरी का फीचर मिलता है एंड it works accurately. जैसे ही बॉडी बैटरी 100 होती है that means you are very well rested, बहुत अच्छा and you are good to do anything. वैसे तो 100 बहुत रेयरली गई है, मेरे साथ 70 टू 80 तक जाती है। 100 तो मतलब अचीव करना बहुत डिफिकल्ट है। मैं पूरा दिन काम नहीं करूंगा, रेस्ट करूंगा, बहुत अच्छे से खाऊंगा, हार्ट रेट भी नॉर्मल रहेगी, तो ही आपको यहाँ पे अच्छे देखने के लिए मिलेगी। Because body battery के लिए it calculates your heart rates, stress level, VO2 max, बहुत सारी चीजें एक साथ कॉम्बिनेशन है उसका बॉडी बैटरी में, बिकॉज ऑफ विच वो इतना ज्यादा एक्यूरेट है। बहुत सारे अलग डिफरेंट डिफरेंट वॉचेस में आपको ये देखने के लिए मिलता है, लेकिन जो garmin की एक्यूरेसी है वो कहां पे भी कोई भी WATCH मैच नहीं कर पाएगी। इवन 30,000, 40,000, 50,000 वॉचेस वाले एप्पल वॉचेस भी अगर आप ले लोगे तो भी वहां पे इतनी ज्यादा एक्यूरेसी मेरे हिसाब से आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी जो garmin के वॉचेस में देखने के लिए मिलेंगी। स्लीप ट्रैकिंग भी है यहाँ पे एंड I would say काफी एक्यूरेट है। Deep sleep, light sleep, awake time सब कुछ एकदम बराबर से दिखा देता है, ट्रैक भी कर लेता है एंड आपको ऐप में सारी चीजें ऑब्वियसली दिख जाती है। उसके बारे में थोड़े टाइम में ही बात करते हैं। But there was one instant जहां पे 7 बजे हम लोग उठ गए थे, आ, लेकिन थोड़ा सा कुछ काम किया और वापस 7:15 को सो गए एंड 9 बजे उठ गए, तो वो स्लीप ट्रैकिंग की ही नहीं 7:15 से 9 वाली। आ, सो वो थोड़ा अगर garmin फिक्स कर दे तो it would be even better. But Garmin ने स्लीप ट्रैकिंग भी और ऑलरेडी बेटर कर दी है। अगर मैं बाकी के वॉचेस से कंपेयर करूं तो definitely this is a better tracking watch, sleep tracking watch if you are interested in that. ये प्रो सीरीज के वॉचेस में आपको डेडिकेटेड फ्लैश लाइट भी देखने के लिए मिलेगी। बस लाइट के बटन को डबल टैप करना है एंड यहाँ पे लाइट चालू हो जाएगी। यहाँ पे आपको बहुत सारे इफेक्ट्स भी देखने के लिए मिलते हैं, इसमें ही रेड कलर भी देखने के लिए मिलता है, just in case of emergencies या फिर रात को आपको लाइट टॉर्च चाहिए लेकिन किसी को डिस्टर्ब नहीं करना, with white light, red light आप यूज कर सकते हो। अभी ये WATCH दिखने में इतना रगिड है तो वाटर रेजिस्टेंट भी होगी, राइट? ऑब्वियसली 100 मीटर तक का वाटर रेजिस्टेंस मिलता है, which is crazy. And unless you plan to go and watch Titanic's remaining parts, इसमें आपको मल्टीबैंड जीपीएस भी मिलता है जिससे आप एक्टिविटी ट्रैकिंग के टाइम यूज कर सकते हो। मैप्स भी मिलते हैं आपको garmin के वॉचेस में, इनबिल्ट मैप्स होते हैं बट वो इंडिया में आपको नहीं मिलते, आपको मैन्युअली इंस्टॉल करने पड़ेंगे। ओपन garmin करके एक वेबसाइट है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इंस्टॉल कर सकते हो। या फिर garmin कनेक्ट आईक्यू स्टोर पे आपको एक मैप्स का एप्लीकेशन भी मिल जाएगा जो बेसिक बेयर बोन्स मैप्स आपको दिखा देगा जीपीएस डेटा लेके। ऐप कनेक्टिविटी भी एकदम सीमलेस है, आपको WATCH का सारा डेटा आपके फोन में दिख जाएगा। ऑब्वियसली वो तो 2000 वाले WATCH भी आपको डेटा दिखा देंगे। इसमें क्या स्पेशल है, इसमें जो लेवल ऑफ डेटा आपको दिखता है, मतलब जिस एक्यूरेसी के साथ जो मतलब आप एक सेकेंड, मिली सेकेंड, मिनट सब कुछ ट्रैक कर सकते हो। जब आप एक्सरसाइज करने जाते हो कितने पेस पे एक्सरसाइज की, मतलब वॉकिंग के लिए, साइकिलिंग के लिए कितने पेस पे की, कितने टाइम के लिए, कहां पे आपकी पेस ज्यादा थी, कहां पे आपकी पेस कम थी, वो सारा डेटा आपको ऐप में दिख जाएगा। इतना ही नहीं, अगर आप वर्क फ्रॉम होम सेटअप है या फिर ऑफिस में बस आप लैपटॉप पे पूरा दिन रहते हो, आप स्मार्टफोन ज्यादा नहीं देखते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बस ये वेबसाइट पे चले जाओ, यहां पे भी आपको आपका सारा डेटा दिख जाएगा एकदम डिटेल में वेबसाइट पे लिटरली। ये फीचर आपको वो बजट वाली WATCH जिसके साथ आप इससे कंपैरिजन नहीं कर सकते, बट वो वहां पे नहीं देखने के लिए मिलता। ये फीचर तो आपको एप्पल WATCH में भी नहीं देखने के लिए मिलता, भले हम लोग यहाँ पे कंपैरिजन नहीं करें, but this is something very helpful जो मैंने पर्सनली यूज किया हूं बहुत बार जब मैं garmin की एपिक सीरीज की WATCH यूज कर रहा था।
अभी स्टिल मेरे कुछ कंप्लेन है, जैसे कि अभी भी कनेक्ट आईक्यू ऐप इंस्टॉल करना पड़ता है separately to change watch faces या फिर इंस्टॉल एप्लीकेशन। मुझे लगता है एक ही सिंगल एप्लीकेशन होना चाहिए जिसमें सारे फंक्शंस एक साथ होंगे। प्लस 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 अभी भी app doesn't look very modern यार है। Garmin should definitely add some animations या फिर it should add something different, कुछ मॉडर्न लुकिंग ऐप को बनाना चाहिए। But it shows the data perfectly, so इतना ज्यादा मुझे कंप्लेन नहीं करना because modern UI कर दिया एंड डेटा का कुछ इश्यू हो गया तो वो भी नहीं चाहिए। But modern looking application would be always preferred and would be very nice to look at animations के साथ, how much how much you walked and then there is animation of shoes running और something like that. Just a suggestion in case Garmin is watching this. But अगर आप आईफोन यूज करते हो then there are couple of things that you should know. Background में ऐप सिंक नहीं करता एंड और एक प्रॉब्लम है कि आप नोटिफिकेशन पर ऐप बेसिस पे डिसेबल या एनेबल नहीं कर सकते, वेराज एंड्रॉइड फोन में वो सारी चीजें पॉसिबल है। मैं पर्सनली एंड्रॉइड यूज करता हूं तो मुझे तो कुछ इशू नहीं हुआ, बट अक्षर यूजेस आईओएस आईफोन तो उसको वो इशू हुआ। Battery claims are very high as usual. Garmin watch and ऊपर से ये फेनिक्स सीरीज की वॉच विद सोलर, हमारे टेस्टिंग में सात से दस दिन की बैटरी लाइफ हमें मिली, which is more than enough in smartphone mode because we did not have access to solar, because Mumbai में रहते हैं, पूरा दिन बारिश, ऑलमोस्ट दस दिन हो गए, लिटरली धूप देखी ही नहीं है हम लोग ने। सो that's why इतनी कम बैटरी लाइफ में भी हमें देखने के लिए मिलेगी। अगर सोलर चार्जिंग के साथ यूज करते तो दस दिन की बैटरी लाइफ बारह, तेरह, चौदह दिन तक चली जाती, डिपेंडिंग सोलर का कितना एक्सपोजर है। Heart rate monitoring and all तो बहुत बढ़िया है यार, उसके बारे में तो क्या ही बात करना है, ये तो garmin की वॉच है। And I guess that's not it for this particular video on Garmin Fenix 7 Pro. Does it justify its price? Definitely. Newer sensors आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, बेटर बैटरी लाइफ है, बेटर ब्राइटनेस भी देखने के लिए मिलेगी। एपिक्स प्रो भी हम लोग टेस्ट कर रहे हैं। If you want us to review the Epix Pro, do let us know. Now I have shifted completely to the Epix Pro because review तो खत्म हो गया है अभी garmin fenix 7 Pro का। If you still have any questions regarding this particular watch, do let us know about that in the comment section box below. I'll be more than glad to answer your queries, or you can tweet it to me at the rate Dhananjay underscore tech. And I guess that's it. Thank you guys. Thank you for watching.